Guys good afternoon welcome back to my channel welcome to another new blog मैं हूं मौसमी और आप लोग देख रहे हो माई लाइफमायजर्नी। तो आप सभी को और एक ब्लॉग वीडियो में स्वागत है। अभी टाइम हो रहा था 5:30, अभी से मैं अपना ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ my evening to dinner routine. तो यहाँ पर मैं करूँगी यहाँ का सब सफाई, इसके लिए जितने सारे सामान है नीचे रख रही हूँ और एक काम है बहुत बड़ा, तो मेरा जो बेडकम सोफ़ा है इसके अंदर मैं ट्रॉली वगैरह और उसके साथ साथ ब्लैंकेट वगैरह भी रखूँगी। मैं आप लोगों को एक दिन बताई थी। तो यहाँ पर देखिए मेरा डाइनिंग टेबल मैंने इस जगह से हटा दिया है और अभी जो है सोफ़ा के अंदर जितने सारे, सॉरी अंदर नहीं है, ऊपर जितने सारे कुशन वगैरह है और उसके साथ साथ कवर है, सब कुछ मैं रख दूँगी। और ये सोफ़ा के नीचे ना बहुत ही ज़्यादा डस्ट हो गया है और मैं खुद अकेला नहीं कर पाती हूँ, इसके लिए हस्बैंड आज घर पे है तो उसको मैं बोल के ही क्लीन करूँगी, तो वो भी मुझे हेल्प करेगा। और यहाँ पर देखिए जितने सारे सामान था मैंने रख दिया है। और मैं आप लोगों के साथ ना बहुत दिन अपने morning to lunch routine share कर रही हूँ, but evening to dinner routine नहीं शेयर की हूँ, तो आज मैं कर रही हूँ। और यहाँ पर देखिए हस्बैंड आ गया था मुझे हेल्प करने के लिए, तो पहले हम लोग इसे खोल लेंगे। और ये मेरा थ्री सीटर बेडकम सोफ़ा है, तो एक साल हो गया है ऐसे ही था, हम लोगों ने यूज़ नहीं किया क्योंकि घर पे कोई गेस्ट आते तब भी यूज़ करते, बट अभी जो एक साल से कोरोना चल रहे हैं ना, उसके वजह से घर पे कोई गेस्ट नहीं आया, तो ऐसे ही था। और यहाँ पर देखिए बेटू भी आ गया है हेल्प करने के लिए, तो ये हेल्प नहीं करेगा तो कोई भी काम कंप्लीट नहीं होगा। तो देखिए ये कितना बदमाशी करेगा और हम लोगों को मतलब हेल्प भी करेगा। देखिए और यह देखिए मैं ब्लैंकेट वगैरह लेके आ गई थी, तो वो बोल रहे थे कि मम्मी मुझे दे दो, तो मैं रखूँगी अंदर। और ये जो है मैंने फोल्ड नहीं किया था, इसके वजह से हस्बैंड जो है मेरे ऊपर चिल्ला रहे थे कि तुम फोल्ड क्यों नहीं किया। तो देखिए मैंने ये भी फोल्ड कर लिया था। और क्या हुआ पता है फ्रेंड्स, मेरा ये जो ट्रॉली बैग है ना, इसके अंदर नहीं घुस रहा था। देखिए ज़ोर ज़बरदस्ती हम कर रहे थे, बट इसका जो ये देखिए ये जो है ना बंद नहीं हो रहा था, इसके वजह से फिर से मुझे बाहर जाके रखना पड़ेगा अलमीरा के ऊपर। और यहाँ पर जो है हम लोगों ने ब्लैंकेट वगैरह रख दिया था और एक ना खाली था अभी, तो यहाँ पर मैं सोच रही थी पिलो वगैरह रख दूँगी। और इसके अंदर ना थोड़ा सा मुझे नेप्थलीन बॉडी होते हैं ना वो भी देना है, नहीं तो कीड़ा मकड़ा जो है ना सब अंदर आ जाएगा और का, कब काट लेगा पता नहीं चलेगा। और ये जो सामान है एक साल के बाद ही बाहर निकलेगा। तो यहाँ पर देखिए हम, मैं और बेटू दोनों ने खोल लिया था और इसके ऊपर हम लोग सो जाएंगे, थोड़ा सा खोल दिया है तो सो भी जाएंगे। आ, ये पहली बार ही मतलब हम लोगों ने खोला है, तो ऐसे हम सुबह हटा के क्लीन करते हैं बट नहीं खोलते हैं। तो अभी जो है ब्लैंकेट वगैरह रखने के लिए खोल लिया था। तो यहाँ पर देखिए मैं और बेटू दोनों सो गई थी, बट वो बोल रहा था कि मेरा जो और दो फ्रेंड्स है वो उसे भी सुलाना है, तो वो भी लेके चला आया है। तो देखिए इसका मस्ती अभी जारी है।
इनका मस्ती जो है दिन भर जारी है और अभी देखिए आप लोगों को मैं दिखा रही हूँ बाहर का नज़ारा। देखिए कितना सुंदर लग रहा है ना और ग्रीनरी जो है मुझे तो बहुत ही पसंद है, आप लोगों को पता ही है और अभी भी थोड़ा बहुत धूप था तो बहुत ही अच्छा लग रहा था। और यहाँ पर देखिए फिर से हम लोगों ने सोफ़ा को सेट कर दिया है और अभी जो है इसके ऊपर ना बहुत ही डस्ट हो गया था तो वही अभी क्लीन कर रही हूँ। और ये जो है हमारा ब्लैक कलर का है, इसके वजह से ना ब्लैक और एस तो इसके वजह से बहुत ही गंदा हो जाते हैं। और अभी देखिए हम लोग इसे जगह से हटाएँगे और इसके नीचे जो है ना इतना सारा कूड़ा निकले है और पेपर्स वगैरह बेटू ने फेंक दिया था और उसके साथ साथ पेन्स, पेंसिल सब कुछ मिला है इसके अंदर से मुझे। और इतना सारा मुड़मुड़ा था कि आप लोगों को क्या बताओ बेटू को जब भी खाने देते थे ना इसके अंदर फेंक देते थे। थोड़ा बहुत गैप था तो उसके बीच में ही फेंक देता था। और अभी देखिए फ्रिज को हम थोड़ा सा क्लीन कर लेंगे। इसके पीछे जो है हम तो डेली नहीं कर पाते हैं तो हफ़्ते में एक बार करते हैं। और ये सोफ़ा जो है ना इसको हर मतलब हटा के मैं नहीं, अकेला नहीं कर पाती हूँ, मुझसे पॉसिबल नहीं है। ये जो है बहुत ही हेवी है तो इसके लिए हस्बैंड को बोल के महीने में एक बार मैं क्लीन करती हूँ और अभी जो है पूरी झाड़ू लगा लूँगी और उसके साथ साथ जो है पोछा भी लगा लूँगी और उसके बाद फिर से सोफ़ा को हम जगह पर सेट कर देंगे। और ये देखिए बेटू के बिना तो कुछ भी काम अधूरा रह रह जाएगा और इतना सारा डस्ट था कि हम लोग बोल रहे थे जाओ यहाँ से, बट वो नहीं हिलेगा, यहाँ पर ही रहेगा हमारे साथ और क्लीन करेगा हम लोगों के साथ। तो हस्बैंड का आज एक शादी भी है तो उसका कल कल शादी है एक, वो शादी पे जाएगा और मैं सोच रही थी कि रात के खाने में कुछ स्पेशल बनाऊँगी मेरे और बेटू के लिए। तो आज मैं आलू पूड़ी बनाने जा रही हूँ और घुगनी बनाऊँगी। तो यहाँ पर देखिए ये सब मैं, हम लोगों ने क्लीन कर लिया था और अभी जो है सुबह को हम रख देंगे। और बेडरूम भी मेरा क्लीन करना हो गया था, उसके बाद वो मैं आप लोगों के साथ और नहीं शेयर की हूँ। तो चलिए ये सब कर लेते हैं। ये इसके करने के बाद मैं ड्रेस चेंज करके फिर जाऊँगी शाम के दिया जलाने के लिए, उसके बाद मैं आप लोगों से बातें करूँगी। हम डिनर पे बना रहे हैं आलू पूड़ी। तो आलू जो है मैं पहले से ही यहाँ पर बॉईल करके रख दिया था और अभी जो है मैं ये आलू का जो स्टफिंग है वो बनाऊँगी और आज मैदा जो है मैं पहले ही गूंद के रख दिया है। तो चलिए अभी स्टफिंग बना लेते हैं और उसके बाद आलू पूरी बनाना स्टार्ट करेंगे।
तो आलू पूड़ी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर डाल दिया था थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल और उसके बाद खड़ा जीरा और अभी मैं ऐड कर रही हूँ टमाटो और ऑनियन और टमाटो और ऑनियन थोड़ा सा फ्राई करने के बाद मैंने यहाँ पर मसाला ऐड कर दिया था और अभी मैं दे रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट और मैं ऐसे ही आलू का स्टफिंग बनाती हूँ। तो ये जो आलू का स्टफिंग है ना, ये चॉप, समोसा और आलू का जो पराठा है सब कुछ में हो जाएगा और इससे खाने में बहुत अच्छा लगता है। और अभी देखिए मैंने आलू को पहले बॉयल करके रखा था, वो मैंने डाल दिया है और आलू को मैं इस तरह से कर लिया है। तो अभी जो है स्टफिंग हमारा बनके रेडी है और मैं थोड़ा देर थोड़ी देर के लिए इसे ठंडा करने के लिए छोड़ दूँगी। और ये आलू पूड़ी जो है ना, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और इजी भी है। और एक तरीका है ये मैदा के साथ आलू को मिक्स करके बनाना, बट मुझे जो है इससे ही बनाना अच्छा लगता है स्टफिंग भर के। और यहाँ पर देखिए एक साइड मेरा घुगनी हो रहा है और दूसरे साइड मैंने ऑयल बिठा दिया है ये आलू पूड़ी को फ्राई करने के लिए। तो यहाँ पर देखिए छोटे छोटे हमने लोई बना लेंगे और इसके अंदर जो है स्टफिंग हम भर लेंगे। तो जैसे हम पीठा बनाते हैं ना, देखिए इस तरह के मैंने कर लिया था। और अभी जो है मुँह को अच्छे से बंद कर लेंगे और थोड़ा सा घुमा के बंद करेंगे, नहीं तो आलू का जो स्टफिंग है ना बाहर निकल जाएगा। तो मैंने ये बनाने के टाइम में कैमरा के दिख रहा था कि हो रहा है, बट अभी जो एडिटिंग मैं करने बैठी हूँ तो दिख रहा हो कि ठीक तरह से नहीं देखा है। इसके लिए मैंने देखिए एक तो बना लिया था और एक मैं बना लूँगी। तो इस तरह का है और इसके अंदर जो है आलू का स्टफिंग मैं दे दूँगी और इस तरह से इस तरह से मैं सब कुछ बना लूँगी। तो चलिए एक जो है हमारा दो बन के रेडी है और अभी जो है मैं अच्छे से बेल लूँगी। तो चलिए यहाँ पर देखिए हो गया है और इसके ऊपर ना मैं थोड़ा सा ऑयल दे दिया था और इस तरह से मैं थोड़ा सा स्प्रेड कर रही हूँ, उसके बाद मैं बेल लूँगी। तो देखिए बहुत ही हल्के हाथों से बेलना है, नहीं तो आलू का जो स्टफिंग है बाहर आ जाएगा। थोड़ा सा आ गया था मेरा भी, बट कोई बात नहीं, हो जाएगा। और खाने में ये जो आलू पूरी है ना बहुत ही अच्छा लगता है। मैं ये आलू पूड़ी एक दो बार बना चुकी हूँ, बट हाँ आप लोगों के साथ रेसिपी जो है नहीं शेयर की हूँ, तो इसकी वजह से आज मैंने रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। और हस्बैंड तो शादी पे गया है तो वो तो बहुत सारा खाएंगे और हम लोग क्या खाए क्या खाए, तो बेटू को स्पेशली पूरी पसंद है, इसके वजह से मैंने बना लिया है। तो बेटू और मैं रात को पूरी और घुगनी खा लेंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से पूरी के ऊपर तेल देना है। तो देखिए एक पूरी जो है हमारा बनके हो गया है रेडी और कितना सुंदर हुआ है देखिए। मैं और एक बार आप लोगों को दिखा रही हूँ देखिए, और बाकी जो है मैं कर लूँगी और उसके बाद जो है मैं आप लोगों को दिखाती हूँ हमारा डिनर।
अभी जो है टाइम हो रहा था इलेवन और हम लोगों का डिनर हो गया है और हस्बैंड भी घर पे आ गया है। डिनर के बाद मैं आ गई हूँ बेड को क्लीन करने के लिए और हस्बैंड भी घर पे आ गया था। ये तो उसी का ही काम है, रात को वो ही बेड क्लीन करता है, बट आज वो शादी में गया था तो ज़्यादा खा के आ गया है खाना, तो इसके वजह से वो वहाँ पर बैठा है और मैं अभी क्लीन कर रही हूँ, नहीं तो रात को वही करता है। सुबह का जो क्लीनिंग है मेरा रहता है और रात का उसका रहता है, तो <laughs> डेली वो करते हैं। आज मैं कर लिया है और सुबह मैंने बहुत अच्छे से क्लीन किया था, तो अभी मैं सिर्फ फुल झाड़ू की मदद से थोड़ा सा झाड़ लूँगी। और चलिए सुबह सुबह बहुत जल्दी उठना है और मेरा रूटीन में जो है ना सुबह में बहुत सारा चेंज हो गया है, तो वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी एक दो दिन में। तो मेरा विंटर के टाइम में एक रूटीन रहता है, समर के टाइम में टोटली चेंज हो जाते हैं वो रूटीन, तो वो भी आप लोग बहुत जल्दी देख पाओगे। और यहाँ पर देखिए बेड तो मेरा क्लीन करना हो गया था, अभी हम लोग जा रहे हैं सोने और सुबह सुबह उठना है, फिर कल से स्टार्ट होगा और एक नया रूटीन। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Tata, take care, bye bye, good night.